एक लड़का जो लड़की को बच्पन से प्यार करता है पर उस लड़की ने हमें शहों से मैनुपिलेटी किया इनकी लोग स्टोरी का अंद क्या होगा हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको ग्रेट एक्स्पेक्टेशन ही 1998 की एक रोमेंटिक हॉलिवड मुवी एक्स्पेक्टेशन करने वाल हूँ बड़ा होने के बाद फिन ही ये सब स्टोरी हमें बता रहा है उसे पानी में कुछ दिखा और अचानक से एक आदमी उसे पकड़ लेता है उसका मूझ ने बंद कर दिया वो कहता है मेरे बारे में किसी को भी कुछ भी मत बताना अगर तुमने बता दिया तो तुम्हें में म सिस्टर के बॉ opens लग रहा है क्या हूआ फिन को लग रहा था कि सिस्टर के बॉफ्रेंट को बता देना चाहिए पर वो कुछ भी नहीं कहता उसHI ख़ाना और बॉल कटर लाने के लिए कहा था राट में विस ही सब चीजे कर कर आध्र के बहुज गया उसने उस पुलिस ने ने देख लिया ये क्रिमिनल जल्दी से बोर्ट से उतर जाता है और एक जगह पर जाकर रोक कया पुलिस ने फिन से बात जी से पूछा, तुम यहां कर क्या रहे हो फिन गाता है कि मैं ऐसे हैंगाउट कर रहा तो पुलीस उसे लेकर जाकर उसे घर छोड़ देते घर आने पर फिन अपनी सिस्टर के बॉइफ्रेंड के साथ जिसका नाम है जो काम पर जाता है इनके स्टेट के सबसे अमीर लेडी के घर पर इन्हें काम करने के लिए जाना था जब ये लेडी यंग थी तो उसके शादी में उसका गुरूम उसे छोड़ कर चला गया था उसके बाद से वो पागल हो गई इसी वज़े से उसका घर तहसनेस पड़ा हुआ था इसी का काम फिन और जो करने वाले थे जो घर में गया और फिन बहार ही रुख गया वही गार्डन में फिन ने लड़की को नोटिस किया वो अचानक से वहाँ से चली भी गई थी जो घर में गया और उसके लिए पैसे रखे हुए थे कोई भी काम उसे नहीं करना पड़ा तो उस लेड़ी पर बहुत असता है घर आने पर फिन की सिस्टर को उसी लेड़ी का कॉल आया था वो लेड़ी फिन को अपनी ग्रैंड डॉटर के साथ खेलने के लिए बुला रही थी जो और फिन की सिस्टर दोनों बहुत ही खुश हो डांस करने लगती है वो खुद बोर हो रही थी तो इसी वज़े से उसने फिन को बुलवा हुआ था फिन कहता है मैं डांस नहीं कर सकता पर मुझे ड्रॉइंग आती है नोरा ने उसे इंकरेश किया वो एस्टर का पोट्रेट बनाने के लिए उसे कहती है पोट्रेट बनात हाउट करेगी यह बात एक बच्चा समझ नहीं सकता और वो प्यार करता है तो करता है इसके बाद फिन और इस्टेल जब नीचे आया है तो घर में फांटन चल रहा था इसी फांटन से इस्टेला पानी पीती रहा है उसने फिन को भी ट्राइव करने के लिए कहा फिन जब फिन का ख्याल रखा, उन्होंने सिस्टर के बारे में बाद में कभी भी बात नहीं की, फिन और एस्टेला एक साथ घुल मिलने लग गए थे, इसी तरीके से ये दोनों बड़े हो गए, एक दिन एस्टेला को पार्टी में जाना था, पर नोरा उसे मना कर रही थी, क्योंकि प पहन कर जब वो इस पार्टी में पहुचा, तो गेसलिस में उसका नाम नहीं है, एस्टेला ने जान बुझ कर किया था, पर वो पार्टी में बोर हो चुकी थी, तो बाहर आकर फिन से मिलती है, कहती है, मुझे कही लेकर चलो, फिन फिन फिर उसे अपने घर लेकर आया, फि इसमें बहुती ब्यूटिफुल लग रही थी, उसके हैस भी अलग थे, वो फिन से बुझती है, क्या तुम्हें मेरे हैस इस तरीके से अच्छे लगते है, फिन ने हा कहा, तो गहती है, तुम्हें और क्या अच्छा लगता है, वो उसके पास आगे, फिन उसे टच करने कभी उसके बहुती करीब आगे, तो बहुत दूर चली गए, एक दिन जब फिन एस्टेला से मिलने के लिए उसके घर अपर आया, तो आसपास कही भी नहीं थी, नोरा ने फिन से बात किये, कहती है, मेरी शादी में मेरा बॉइफ्रेंड मुझे छोड़ कर चला गया था, व इन बहुती ज़्यादा हार ब्रोकन हो जाता है, उसकी प्यार से फेट चली गई थी, अपने आपको उसने काम में डाल दिया, पेंटिंग करना भी छोड़ दिया था, वो गहता है, अब मैं खुद को खड़ा करूंगा, अच्छे से उसने फिशिंग में गिरा सीखिया, जै उस लायर ने उसे डारेंग्ली थाउजन डॉलर्स और फ्लाइट टिकिट दे दिया, एस्टेला के जाने के बाद फिन ने पेंटिंग्स छोड़ दी थी, अब वो एक काम नहीं करना चाता था, पर थोड़ा सोचने के बाद इसके लिए रेडी हो जाता है, उससे लगता है क ये सब अरेंज़ करने वाले नोरा ही होगी, तो उसे मिलने के लिए हो गया, उसने उससे कहा कि मेरा नुई यॉर्क में एक्जिबिशन है, फिन को पता था कि एस्टेल भी नुई यॉर्क में ही है, तो नोरा से बुचता है क्या वहाँ मुझे जाना चाहिए, मेरा आर्ट नोरा कहती है, ऐसी ओपोर्चनिटी बहुत ही कम ही मिलती है, तुम्हें ले लेना चाहिए, अपने एक्जिबिशन के लिए मुझे भी इन्वाइट करना, इसके बाद फिर फिन नुई यॉर्क में पहुच गया, फिन का एक्जिबिशन तो है और उसके पास कोई भी पेंट इन को अपने आपको फ्रूव करना था, तो है चैलेंज हो एक्सेब्ट कर लेता है, जब उसने ट्रॉख करने की कोशिश की, तो पहले जिस तरीके से करता था, वह इसे फिर से करने लग गया, फिन रियलाइस करता है, कि उसके पास एक गिफ्ट है, कि उसने इग्णोर किया था, पर यह फिर से उसके पास वापस आ रहा है, तो इस उपरोचुनिटियों को जाने नहीं देगा, एक जगा पर उसने फांटन का टैब देखा, जिस तरीके से पानी पीते हुए, एस्टेल के साथ उसकी फर्स्ट कीस हुई थी, उसी तरीके से यह पानी पीने लग जाता है, फिर से एस्टेल उसी के साथ पानी पीती है, इतने सालों बाद यह फिर से मिले, एक दूसरे को देखकर बहुत ही खुश थे, एस्टेल ने फिन को कल एक जगा पर मिलने के लिए बुलाया, अगले दिन एक्साइड़ेड होकर फिन वहाँ पर पहुँच गया, एस्टेल आप चाहती है कि फिन उसकी फिर से ड्राइंग बनाए, बॉइफ्रेंड यह सब चीजे देखकर नर्वस हो गया था, एक दिन ऐसे ही बिना वताय एस्टेल फिन के घर पर पहुँच गई, उसे उसकी पोट्रेट बनाने के लिए लिए बहुँच न्यूड हो गई, फिन भी चाह मेरे साथ ऐसा करती क्यों हो, क्या तुम्हें कुछ भी फिल नहीं होता, एस्टेला ने कहा कि बच्पन से मुझे एक ही बात पता है, इस सारा वर्ल्ड मेरा एनिमी है, उसे लाइफ में कुछ भी होप मिलने नहीं वाला, फिन कहता है कि तुम अपने बारे में बहुत ही बदलते नहीं, इसके बाद जब फिन घर पर था, तो एस्टेला का बॉइफरेंट उसके पास आया, उसने एस्टेला की न्यू ड्राइंग्स वहाँ देखी, वो गहता है, एस्टेला मुझे जेलस कराने के लिए सब कुछ चीज़े कर रही है, मैंने अब तक उसे शादी के पूछा, वो फिन से पूछता है, तुम्हें क्या लगता है, मुझे प्रपोस करना चाहिए, फिन उसे हा कह देता है, और कुछ भी बोल नहीं सकता था, नेकसिन में फिन को उसके एक्जिविशन के मैनेजर ने बुलाय हुआ था, वो उसे बहुत ही बड़ा स्टूडियो द वो होगा, कि वो एस्टेल की बरावरी का बन सके, सकस्वल हो सके, एक दिन फिन और एस्टेल ये दुनों पार्क में आये हुए थे, इन्होंने बहुत सारी बाती की, इसके बाद एस्टेला फिन से कहती है, मैरे बॉइफ्रेंड ने मुझे प्रपोस किया, फिन इस बात से ह Congratulations कहे देता है, रात में उसने Realize किया कि उसे ऐसा उसे कहना नहीं चाहिए था, वो इस तरीके से उसे जाने नहीं दे सकता, हर जगा पर उसने उसे ढूंडा, एस्टेला अपने बॉइफ्रेंड के साथ एक डेट पर गई हुई थी, वही पर वो पहुँच गया, बॉइफ्र कि मेरी एक्जिबिशन तक तुम वापस आ जाओगी, एस्टेला कहती है, मैं तुम्हारा एक्जिबिशन मिस नहीं कर सकती है, इसके बाद बहुत दिन होके, फिन का एस्टेला से कोई भी कॉन्टैक नहीं हुआ, एक्जिबिशन का डे आ जाता है, यहाँ अबर हर जगा, व जो बहुत ही प्राउट थे, वो सबसे कह रहे थे, कि फिन बहुत ये चोटी से टाउन से है, बर फिर भी इतने बड़े शहर में, इतना बड़ा एक्जिबिशन उसका है, फिन नहीं जाता था, वे उसे कोई भी जच करे, यसलिए उसलिए इंबरस्ट हो जाता है, यही बात है, यह जो ने रियलाइस किया, वो वेचार हार प्रोकन थे, फिन उनके पीछे गया, और वो कहते है, जो भी तुम्हें सक्सेस मिला है, यह तुम डिजर्व करते हो, इसके बाद वो यहां से चले गये, फिन का एक्जिबिशन बहुत ही सक्सेस्फुल था, उसकी सारी देखिए, वो चिलाता है, कि देखो, अब मैं अमिर बन गया, क्या तुम्हें यही नहीं चाहिए था, मुझे में जो भी स्पेशल है, इस सब कुछ तुम्हारी वज़े से, वो फिर उपर आ जाता है, खिडगे में एस्टल नहीं, तो नोरा थी, फिन ने बुझा कि एस्ट पन से एस्टल को दे रही थी, तुम सिर्फ उसके लिए प्रैक्टिस थै, मैंने तुम्हें वान किया था, कि उससे प्यार मत करना, वो तुम्हारा दिल ही तोड़ेगी, जब तुम नियॉक में आए, तब उसका बॉइफरेंड उससे कमिट नहीं कर रहा था, तुम्हारे सा अब मेरा दिल तूट चुका है, जिस तरीके से नोरा का फियांसों से छोड़ कर गया था, उस हार्ट ब्रेक में वो पागल होकी, उसी तरीके से फिन का भी हार्ट ब्रेक हुआ है, नोरा ने अपनी गल्ती रेलाइस की, उसे बहुत बुरा लगा, पर अब बहुत ही अपने हस्बंड के साथ एक अलग कंट्रे में चली जाती है, आज राज जब फिन अपने घर पर आया, तो नीचे कुछ लोग एक आदमी का वेट कर रहे थे, इनकी बातों से उसे पता चला कि उस आदमी को मार डालेंगे, एक आदमी बिल्डिंग में छूप रहा था, तो फिन ने उसे अपने घर में आने के लिए का, हम देखते हैं कि आदमी वही क्रिमिनल है, जिसे बच्पन में फिन ने हिल्प की थी, फिन उसे फर्सली पहचान नहीं पाता, फिन से बात करने के बाद, सकसे जानने के बाद, एक क्रिमिनल उस पर बहुत ही जादा प्राउड फिन ने अभी भी उसे पहचान नहीं था तो एक क्रिमिनल बच्पन में उसने फिन को जिस तरीके से पकड़ा था उसी तरीके से फिर से पकड़ लेता है फिन ने उसकी आखोसे उसे पहचान लिया फिन आज भी उससे बहुत डर रहा था वो इसे जाने के लिए कहता है क्रिमिनल ने का मैंने बुलिस को कॉल किया है थोड़े टाइम में यहां से मैं चला जाऊंगा क्रिमिनल ने सारी पेंटिंग्स देखी उसमें फिन ने उसकी भी एक पेंटिंग बनाई हुई थी वो गयता है तुम कितने बड़े हो चुके हो मैं तुम पर बहुत ही प्राउड हो जब वो जा रहा था तो उसने कहा कि लॉयर ने बहुत अच्छा काम किया यह उसी लॉयर के बारे में बात कर रहा था जिसकी वज़ेश से फिन आज यहा है फिन को क्लियर हो जाता है कि इसी क्रिमिनल ने उसे सारे पैसे दिये थे वो फिर उसके साथ क्या गहता है हम पीछे के दर्वाजी से निकल जाकते है क्रिमिनल गहता है कि हम में पैरिज जाने वाला हूँ वहाँ की लटकिया वहाँ के नजारे बहुत ही अच्छे है वो जाने के लिए एक साथ रेट था ये चलते चलते स्टेशन पर आये पर जो लोग क्रिमिनल को ढूंड रहे थे वो भी वहाँ पर पोज गये थे ये जल्दी से ट्रेन में चड़ जाते है क्रिमिनल कहता है तुम्हें भी मेरे साथ आना चाहिए हम दोनों बहुत एंज़ाइ करेंगे पर तब ही हम देखते हैं जो लोग इसे ढूंड रहे थे ये ट्रेन में भी चड़ चुके थे ये आकर क्रिमिनल को मार डालते है मरते मरते क्रिमिनल सब कुछ बताता है कहता है मैंने लाइफ में बहुत सारी गलत चीज़े की पर सिर्व एक बहुत अच्छी चीज़ की थी तुम्हें नियॉक भीजना मेरे पास बहुत सारे पैसे थे इस सारे मैंने तुम्हें दे दिये हैं हमेशा तुम आर्टिस की लाइफ जीना इसका मतलब है Finn का सारा आर्ट एक क्रिमिनल नहीं बाय किया था एक इलीगल वेसे अपने सारे पैसे उसने Finn को दे दिया Finn की बच्पन की ड्राइंग बुक आज भी क्रिमिनल के पास थे उसे पता था कि बहुत अच्छा ड्राइंग करता है उसने Finn का ड्राइंग पच्पन में पहचान लिया था Finn को बहुत बुरा लगा उसी के बास क्रिमिनल की डेथ हो गई आज Finn का सबसे बड़ा हार्ट रेक हुआ था पर उसे ये भी पता चला कि लाइफ ने उसे और एक चांस दिया है पर क्रिमिनल चाहता था कि Finn हमेशा खुश रहे वो उस पर प्राउड था फिर इसके बाद Finn अपने घर पर जाता है जोग को उसने हट किया था उसके पास फिर से वापस जाकर अपनी रिलेशनशिप सुधार लेता है जो पर भी अफ फिर से अपने टाउन में वापस आया तो फिर से नोरा का हाउस देखने के लिए जाता है उसकी अपडेट हो चुकी थी इस जगह अपर कुछ और बनने वाला था जेस गारडन में एस्टेल उसे फर्स टाइम मिली थी उसी पर उसे याद करता है पर तभी एक छोटी से लड़की वाँ खेल रही थी उसी का पीछा उसने किया वो एक्चुल में एस्टेल की बेटी है एस्टेल भी इस घर को लास टाइम देखने के लिए आई हुई थी फिन को पता चलता है कि एस्टेल का अब डिवास हो चुका है एस्टेल फिन से मिलकर खुश थी फिन अब और भी फेमस आर्टीस बन चुका है उससे कहती है आज कल में तुम्हारे बारे में बहुत सोच रही थी उसने उसके साथ जो भी किया इस सारी चीज़े उसे रिग्रेट करती है वो बुशती है क्या तुम मुझे कभी माफ कर सकते हो फिन कहता है क्या तुम मुझे जानती नहीं वो हमेशा उससे प्यार करता रहा है वो कभी भी उस पर गुसा नहीं हो सकता इन दोनों ने एक दूसरी का हाथ थाम लिया अब एक फर्स टाइब रियालिटी में एक साथ थे इसके पीछे और कोई प्लान नहीं था यही बरे मुवी एंड हो जाती है एस्टल एक फॉल्टी गैरेक्टर थी वर फिन ने उससे हमेशा बहुत प्यार किया प्राइब